हरहर महादेव जै भोलेनाद सावन के सोंग वारवरत में और सावन के प्रतेएक दिन पूजा करने के लिए लगने वाली संपून पूजन सामगरी आज की वीडियो में आप देख पाएंगे अगर आप इस पूजा को अपने घर पर करते हैं तो इस तरह से मिट्टी का पार्थिव शिवलिंग आपको अवश्य बनाना चाहिए अगर आपके घर में किसी धातु का शिवलिंग रखा हुआ है तब आप इस पूजा को सावन में हर रोज कर सकते हैं इस तरह से आपको शिप परिवार का फोटो आपके घर के मंदिर में भी आपको अवश्य ही रखना चाहिए। बोले नात की पूजा के लिए सरुप प्रिय चीजे आपको अवश्य ही उसमें शामिल करनी चाहिए। जैसे आकडे के फल फूल पत्तियां, धतूरे के फल फूल पत्ते, दुर्वा, भांग, समी पत्र, बेल पत्र, सफेद फूल, पीले फूल जो भी आपको मिल जाएं वो आपको शिप पूजन में अवश्य ही शामिल करना चाहिए। बोले नात के प्रिय पोदे, आकडे, बेल वरक्ष और धतूरे के अगर आपको फल और फूल मिलते ह अगर आपको फल फूल ना मिले तो आप इनके पत्ते भी शिप पूजा में रख सकते हैं। बेल वरक्ष जब भी बेल का पत्ता आप अलग करें तो पीछे से गांट हटा कर ही आपको शिप पूजा में उसे अर्पित करना चाहिए। ये जो लाल फूल है माता, पारवती को और गणेश जी को चड़ाने के लिए आपको गुड़ल का फूल अवश्य ही लेना चाहिए। और सफेद फूल मोगरा का फूल है जो भूले नात को बेहद ही प्रिये हैं। बाबा भूले नात की पूजा में केत की और केवडे के फूलों को चड़ाना वरजित है तो आप कच्चे दूद से या फिर सुध जल में थोड़ा सा गंगा जल मिलाकर आप गंगा जल से भी भूले नात का अभिशेक कर सकते हैं। दीपक लगाने के लिए आपको अगर गवमाता का सुध देशी घी मिल जाए तो सरवत्तम अगर घी ना मिले तो तेल के तेल का भी आप प लग सकते हैं। भूले नात की पूजा करने के लिए आपको काले तिल भी अवशे लेने चाहिए जब भी आप शिवलिंग का अभी शेक करें तो थोड़े से काले तिल डाल करी आपको शिवलिंग का अभी शेक करना चाहिए और वस्त्र रूप में कलावा रक्षा सुत्र मो अक्षक और चनी की दाल आपको शिप इंडी पर चढ़ाने के लिए अवश्य ही लेनी चाहिए धूप दी प्रजवेलित करने के लिए माचिस और रोज की पूजा में एक रुपय का सिक्का आपको अवश्य ही चढ़ाना चाहिए भोले नात को भस्म बेहद प्री है इसलिए आप पहले से ही तयार करके छान कर रख लें तिलक लगाने के लिए चंदन, हल्दी, रोली, कुमकुम ये सबी चीज़े लेनी है लेकिन हल्दी, रोली, कुमकुम आपको केवल गणीश जी को और माता मंगला गोरी को ही अरपित करना है शिप इंडी पर आपको गलती से भी ह पूर्ण पूजन सामगरी है जो मैंने आपको आज की वीडियो में दिखाई हैं सावन के प्रतेख दिन या फिर सावन के सोंवार वरत में अगर आपको ये सबी सामगरी मिल जाती है तो सर्वत्तम अगर आपको किसी वजह से इसमें से कुछ सामगरी ना भी मिल पाएं तो आप निराशना हों, आप केवल पांच चीजे लेकर भी भोले नात की पूजा कर सकते हैं और उनसे अपनी कामनाई पूर्ण करा सकते हैं। पंच अपचार विधी सास्तरों में सर्वोपरी बताई गई हैं। पंच अपचार विधी में आपके वर धूप, दीव, फल, फूल और नेवेद। इन पांच चीजों से भी पूजा करके भोले नात की किरिपा प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, हर हर महादे, जै भूले नात।